हेलो फ्रेंड्स, आज के इस लेख में मैंने आपको मुहावरों से संबंधित जानकारी प्रदान की है। बच्चों, मुहावरे क्या होते हैं? विशेष अर्थ प्रकट करने वाला शब्द समूह मुहावरा कहलाता है। अब आगे कुछ मुहावरे, उनके अर्थ तथा उनका वाक्य में प्रयोग। आगे कुछ मुहावरे दिए गए हैं, उनका अर्थ भी बताया गया है तथा किस प्रकार से उनको हम अपने वाक्यों में प्रयोग करते हैं, ये आपको देखने को मिलेगा। पहला है आसमान सिर पर उठाना। आसमान सिर पर उठाना का तात्पर्य है बहुत शोर करना। इसका वाक्य बनाएंगे, अध्यापक के कक्षा में न होने पर विद्यार्थियों ने आसमान सिर पर ऊपर उठा लिया। तो बच्चों, इस प्रकार से आपको आप अपने शब्दों में वाक्य बना सकते हैं। सेकंड, अक्ल का दुश्मन। अक्ल का दुश्मन का मतलब होता है बच्चों बेवकूफ़। कभी कभी कि आप आपस में बातचीत करते हैं ना कि आप अक्ल के दुश्मन हो, तो बेवकूफ़। तो बच्चों इसका अर्थ है बेवकूफ़। इसका हम वाक्य बनाएंगे, समझ से काम लो, अक्ल के दुश्मन दुश्मन मत बनो। थर्ड, आग में घी डालना। आग में घी डालना का अर्थ होता है क्रोध भड़काना। इसका हम वाक्य बनाएंगे, तुम राम को गाली देकर आग में घी डालने का काम कर रहे हो। बच्चों, आप अपनी इच्छा अनुसार कोई दूसरा वाक्य बना सकते हो। फोर, आग बबूला होना। आग बबूला होना का तात्पर्य है बहुत गुस्सा होना। इसका वाक्य होगा, मेरी खरी खरी बातें सुनकर वह आग बबूला हो गया। फाइव, ईंट से ईंट बजाना। ईंट से ईंट बजाना का अर्थ होता है नष्ट कर देना। इसका वाक्य बनाएंगे, अंग्रेजी सेना ने मुगलों के राज की ईंट से ईंट बजा दी। सिक्स, कमर कसना। कमर कसना का मतलब होता है बच्चों तैयार होना। वाक्य बनाएंगे, सरल वाक्य, विद्यार्थियों ने वार्षिक परीक्षा के लिए कमर कस ली। सेवन, आँख लगना। आँख लगना का मतलब होता है नींद आना। वाक्य बनाएंगे, खाना खाते ही मेरी आँख लग गई।
एट, नाक में दम करना, इसका अर्थ होता है परेशान करना। इसका वाक्य होगा, तुमने तो मेरी नाक में दम कर रखा है। आप अपनी भाषा में कुछ दूसरे सरल वाक्य बना सकते हैं। आप एक से अधिक वाक्य बनाना सीखिए। नाइन, फूला ना समाना। फूला ना समाना का मतलब होता है बहुत खुश होना। इसका वाक्य होगा, राम को जब ये पता चला कि वह कक्षा कक्षा में प्रथम आया है तो वह फूला ना समाया। टेन, पानी पानी होना, शर्मिंदा होना। इसका वाक्य होगा, अपने पुत्र के काले कारनामे सुनकर वह पानी पानी हो गया। इसका आप अपने शब्दों में भी कोई वाक्य दूसरा बना सकते हो। वाक्य स्वयं वाक्य बनाकर लिखें बच्चों। आपके लिए मैंने कुछ होमवर्क दिया है, गृह कार्य। पहला है आँख लग, आँख खुलना का अर्थ होता है होश आना, पीठ दिखाना का अर्थ होता है भाग जाना, उल्लू बनाना का अर्थ होता है मूर्ख बनाना, और कान भरना का मतलब होता है चुगली करना। इन शब्दों हम इनके हमने आपको अर्थ बता दिए हैं मुहावरों के। अब इनके आपको एक एक वाक्य लिखना है। आज इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप इन सभी मुहावरों को तैयार करें, निश्चित रूप से ये परीक्षा के लिए काफ़ी उपयोगी होंगे।